हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को principle of integrated and disease management का दोस्तों दो से तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन बताऊंगा दोस्तों, जो आपकी एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। इसमें से कुछ पॉइंट तो जरूर देखने को मिलेगा और ये क्वेश्चन भी आप लोगों को मिल सकता है। ये क्वेश्चन मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लगातार एग्जाम में पूछा जा रहा है और इस क्वेश्चन को मैं लेक्चर के माध्यम से बताऊंगा क्योंकि टाइम बहुत कम है और पीडीएफ बनाने में टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन दोस्तों। सबसे पहले देखते हैं, पौधों में रोग फैलाने वाले कीटों की सूची दीजिए एवं उसके नियंत्रण के उचित उपाय बताइए। तो दोस्तों पौधे में रोग फैलाने वाले कौन से कीट हैं उनकी सूची, हमें एक सूची बनाना है, उसके नियंत्रण के लिए उचित उपाय करना है। तो चलिए हल करते हैं पहला क्वेश्चन। सबसे पहले पौधे में रोग फैलाने वाले कीटों की एक सूची बना लेते हैं। तो दोस्तों हमने सूची की एक फ़ोटो ले रखा है, तो देखते हैं दोस्तों। तो पौधे में रोग फैलाने वाले कीट की कीट वाहकों की एक सूची का हमने फोटो ले रखा है। तो पहला लोकास्ट, मतलब दोस्तों होता है टिड्डी, दूसरा वाइट ग्रैब, तीसरा टर्माइट, चौथा बिहार हैरी कैटरपिलर, पांचवा रेड हैरी कैटरपिलर, छठवां शुगर केन वाइट फ्लाई, सातवां शुगर केन लीफ हॉपर, आठवां sugar cane top top borer, नौवां है शुगर केन सूट बोरर, दसवां है गंडी बग, ग्यारहवां है दोस्तों आर्मी वार्म। तो दोस्तों ये एक सूची है दोस्तों, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक बार मैं इस सभी को हटा देता हूँ। दोस्तों आप लोग एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद हम इसको हल करेंगे। दोस्तों ये एक सूची हो गई। अब दोस्तों उसके नियंत्रण के लिए हम उचित उपाय कौन सा करेंगे, उचित समय कौन सा है, तो दोस्तों सब देखेंगे हम लोग। तो आगे चलते हैं, देखते हैं अब। तो दोस्तों कीट नियंत्रण में सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्राकृतिक नियंत्रण। प्राकृतिक नियंत्रण का प्रयोग करके हम लोग कैसे कीट को नियंत्रित कर सकते हैं, तो देखते हैं दोस्तों प्राकृतिक नियंत्रण। प्राकृतिक नियंत्रण दोस्तों प्रकृति के बहुत से कारक हैं जो कीटों की संख्या को नियंत्रित और संतुलित रखने में सहायक होते हैं। यदि दोस्तों प्रकृति इस प्रकार कार्य न करती तो दोस्तों जो कीट हैं वो पूरे संसार में छा जाते हैं और मनुष्य और वनस्पतियों का इस धरा पर रहना दूर हो जाता। क्योंकि यदि दोस्तों हर जगह कीट ही छा जाते तो मनुष्य और दोस्तों जो वनस्पति इस धरा पर कहाँ से रह पाती। दोस्तों जो कीट हैं वह वनस्पतियों को खा जाते हैं और मनुष्य को भी रहने के लिए जगह नहीं मिलता। इसलिए दोस्तों प्रकृति का हमारे जीवन में बहुत ही बड़ा रोल है, बहुत ही बड़ा योगदान है। प्राकृतिक नियंत्रण में हम लोग सबसे पहले देखेंगे जलवायु संबंधी कारक, क्लाइमेट फैक्टर, जलवायु संबंधी कारक। तो दोस्तों जलवायु संबंधी कारक में हम लोग सबसे पहले देखेंगे टेम्परेचर। टेम्परेचर का क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों कारक पर, तापक्रम का, टेम्परेचर का तो क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों। जो टेम्परेचर होता है वह कीटों की वृद्धि के लिए, विकास के लिए, प्रजनन के लिए, आयु तथा संख्या की बढ़ोतरी के लिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण होता है।
कीटों को दोस्तों प्रभावी रहने के लिए एक उचित तापक्रम की आवश्यकता होती है। इस प्रकार का तापक्रम दोस्तों तेरह डिग्री सेल्सियस से तेरह डिग्री सेल्सियस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस तक दोस्तों जो कीट होते हैं वह आसानी से रह सकते हैं या उनके लिए प्रभावी होता है। और अधिक कीट दोस्तों ऐसे भी कुछ कीट होते हैं जिनको 26 डिग्री सेल्सियस तापक्रम अधिक उपयुक्त होता है। और कुछ कीट ऐसे होते हैं दोस्तों जो 38 डिग्री सेल्सियस पर ग्रीष्म अड़तीस डिग्री सेल्सियस पर दोस्तों उनकी ग्रीष्म निष्क्रियता शुरू हो जाती है। और कुछ कीट ऐसे होते हैं दोस्तों जिनकी 48 डिग्री सेल्सियस पर मृत्यु होने लगती है। कुछ कीट नहीं दोस्तों, सभी कीटों की मृत्यु दोस्तों यदि टेम्परेचर 48 डिग्री सेल्सियस हो गया तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। इस प्रकार दोस्तों तापक्रम के घटने पर जाड़े के दिन में कीट शीत निष्क्रियता में चले जाते हैं, हाइबरनेशन में चले जाते हैं। अब लोग हम लोग देखें दोस्तों दूसरा आर्द्रता। आर्द्रता जलवायु संबंधी कारक में दोस्तों आर्द्रता का क्या योगदान है कीटों के विकास के लिए? तो दोस्तों कीटों के विकास के लिए उचित नमी की सीमा 60 प्रतिशत से 80 प्रतिशत तक होती है। कीटों की विकास के लिए भूमि की नमी की उचित मात्रा कितनी होती है दोस्तों? 60 से 80 प्रतिशत होती है। आर्थिक आर्द्रता पर कीट बढ़ने और फैलने लगते हैं। यदि आर्द्रता अधिक हो जाएगी तो कीट बढ़ने और फैलने लगेंगे और आर्द्रता की कमी होने से कीटों के शरीर पर वाष्प उड़ने लगती है, जिससे उनके शरीर का शुष्कीकरण होने लगता है और वे जीवित नहीं रह पाते हैं। तो दोस्तों ह्यूमिडिटी भी उन लोगों को कितनी चाहिए? साठ से अस्सी प्रतिशत। अगला दोस्तों जलवायु संबंधी कारक में वायु की गति, एयर करंट, एयर करंट का क्या योगदान है दोस्तों कीटों के नियंत्रण के लिए? दोस्तों वायु के दोस्तों जो तीव्र झोंके होते हैं, बहुत तेजी से जब हवा चलती है उनके झोंके से जो कीट होते हैं वो पोषक पौधे से उड़ के दूर चले जाते हैं। जैसे दोस्तों एक कोई पौधा है, इसके ऊपर दोस्तों जो कीट लगे हैं, यदि वायु बहुत तेजी से आती है इसके ऊपर हवा मारेगी दोस्तों ये अपने पोषक पौधे से दूर हो जाएगा, जिससे उसे कुछ ही दूसरे प्रतिकूल स्थिति में लेकर जाके छोड़ देगा, जिससे उनकी संख्या में कमी आ जाएगी। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे रहेगा तो यहाँ पे उसके साथ और भी कीट है जिससे उनकी संख्या में बढ़ोतरी होगी। लेकिन यदि तेज हवा मार दिया दोस्तों यहाँ से कीट उड़ कर कहीं दूसरे जगह पे चला गया तो दोस्तों उससे संख्या में कमी आने लगती है। और दोस्तों कुछ कीट ऐसे भी होते हैं जो तेज हवा की चपेट में मर जाते हैं, और कुछ कीट ऐसे होते हैं जो वायु में वातावरण से नमी को उड़ाकर भी कीटों के जीवन क्रियाओं के विपरीत प्रभाव डालते हैं। तो दोस्तों ये हो गया जलवायु कारक। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे व्यवहारिक नियंत्रण। दोस्तों कीटों का व्यवहारिक नियंत्रण कैसे करेंगे? हम लोगों ने अभी देखा प्राकृतिक नियंत्रण, अब देखेंगे व्यवहारिक नियंत्रण। व्यवहारिक नियंत्रण, कीटों का व्यवहारिक नियंत्रण कैसे करेंगे दोस्तों? कीटों का व्यवहारिक मनुष्य दोस्तों, यदि मनुष्य के व्यवहारिक नियंत्रण का लाभ लेना है तो जो कीट हैं उनके कमजोर पॉइंट दोस्तों, जो कमजोर बिंदु होता है, वीक पॉइंट होता है, उनको ध्यान में रखकर लाभ प्राप्त कर सकती हैं। इस प्रकार के कीट प्रबंधन में मनुष्य अपनी बुद्धि बल के द्वारा निम्नलिखित साधनों का उपयोग करता है। जैसे दोस्तों इसमें पहला हो गया यांत्रिक एवं भौतिक नियंत्रण, दूसरा हो गया दोस्तों कल्चरल कंट्रोल, तीसरा हो गया जैविक नियंत्रण जो कि दोस्तों मैंने आज करा दिया है, चौथा हो गया रासायनिक नियंत्रण और पांचवा हो गया वैधानिक नियंत्रण या लीगल कंट्रोल। इसमें दोस्तों हम लोग सबसे पहला देखेंगे यांत्रिक एवं भौतिक नियंत्रण। यांत्रिक एवं भौतिक नियंत्रण। दोस्तों मैं क्या लिख रहा हूँ इस पर ध्यान मत दीजिएगा, आप लोग सिर्फ लेक्चर सुनिए और आप लोगों को समझ में आ जाएगा। क्लास थोड़ा लंबा भी हो सकता है। दोस्तों ये जो यांत्रिक और भौतिक विधि होती है, इस विधि में दोस्तों मनुष्य द्वारा कीटों की विभिन्न अवस्थाओं को एकत्र करके नष्ट किया जाता है और दोस्तों उनको जालों द्वारा कीटों को नष्ट कर दिया जाता है। दोस्तों हस्त जाल होता है, हस्त जाल द्वारा कीटों को नष्ट किया जाता है। स्पाइक घुमाने की विधि दोस्तों होती है, इस विधि में पौधे के आंतरिक बेधकों को तीली या तार द्वारा उनके बनाए गए छिद्रों में डालकर नष्ट किया जाता है। चौथा दोस्तों इसी में आता है यांत्रिक रोकथाम। इसमें क्या होता है, इसमें ऐसे ढंग अपनाए जाते हैं कि कीट भोज्य पदार्थ तक न पहुंच सके। उसके बाद दोस्तों हम लोग आ गए यांत्रिक नियंत्रण, हम लोगों का कंप्लीट हो गया। इसके बाद आ गए हम लोग भौतिक नियंत्रण में। भौतिक नियंत्रण में दोस्तों पहला आ गया तापक्रम। तापक्रम में दोस्तों एक उच्च तापक्रम होता है, एक निम्न तापक्रम होता है। तो उच्च तापक्रम में क्या होता है, अनाजों में अधिक आर्द्रता रहने में रहने से उनमें कीटों का आक्रमण अधिक होता है। इनसे बचने के लिए अनाजों को सूर्य की प्रखर धूप में सुखाते हैं, इसे सूर्य चिकित्सा कहते हैं या सन हीट ट्रीटमेंट कहते हैं। दूसरा होता है दोस्तों इसी में कौन सा, न्यून तापक्रम या कम तापक्रम। सुसुप्तावस्था में कुछ कीट 30 डिग्री फारेनहाइट या शून्य के नीचे तापक्रम भी सहन कर लेते हैं। ये प्रायः 40 डिग्री फारेनहाइट पर खाना पीना पसंद करते हैं। कौन दोस्तों, कीट जो होते हैं वो 40 डिग्री फारेनहाइट पर खाना पीना पसंद करते हैं और निष्क्रिय हो जाते हैं। इसलिए शीत भंडारों में फलों और सब्जियों को रखकर इनके प्रकोप से बचाया जा सकता है। यद्यपि 4 डिग्री सेल्सियस के नीचे कीट अक्रिय अक्रियाशील हो जाते हैं, परंतु बहुत सी अवस्थाएँ मरती नहीं है, परंतु बहुत से कीट एक डिग्री सेल्सियस से छः डिग्री सेल्सियस तक नीचे ताप तापक्रम भी सहन कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हो गया न्यून तापक्रम और उच्च तापक्रम। इसमें दोस्तों हम लोग देखेंगे बिजली का प्रयोग या प्रकाश का प्रयोग। तो दोस्तों इसमें भी दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रत्यक्ष नियंत्रण, एक होता है अप्रत्यक्ष नियंत्रण। तो प्रत्यक्ष नियंत्रण क्या होता है, जो प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है इस विधि में कीट पर आक्रांतित अनाजों को गामा किरणों के प्रभाव में साधारण डोज पर रखते हैं, जिससे कीट तो मर जाते हैं परंतु अनाजों पर कोई विपरीत असर नहीं पड़ता है।
तो दोस्तों प्रकाश में दोस्तों पहला हो गया कौन सा? प्रत्यक्ष नियंत्रण। इसमें क्या किया जाता है? इसमें दोस्तों जो गामा कीड़े होती हैं उनको इस प्रकार रखा जाता है, अनाजों के आक्रांतित अनाजों में गामा कीड़ों को इस प्रकार रखा जाता है साधारण डोज पर कि जो कीट होते हैं वो मर जाते हैं, परंतु जो अनाज होता है उस पर कोई भी, भी असर नहीं पड़ता है। दूसरा दोस्तों इसी में हो गया अप्रत्यक्ष नियंत्रण। अप्रत्यक्ष नियंत्रण क्या होता है? इस विधि में किरोड़ियन इरिडिएशन किया जाता है। नर कीटों का अधिक संख्या में प्रयोगशालाओं में रखकर कोबाल्ट बल्ब से निकली गामा कीड़ों कीड़े इनके ऊपर छोड़ दी जाती हैं। गामा कीड़े कीटों के प्रजनन अंगों को नष्ट करके उन्हें बांझ बना देती हैं। ये मादा के साथ मैथुन करते हैं, परंतु इनके अंडे से बच्चे नहीं निकलते। इस प्रकार आगे की पीढ़ी नहीं चल पाती है। तो दोस्तों हो गया अप्रत्यक्ष नियंत्रण। इसके बाद दोस्तों इसी में आता है तापक्रम में तीसरा पॉइंट आर्द्रता। आर्द्रता क्या है? इस विधि में खेतों में पानी लगाने और निकालने की क्रिया करते हैं। भूमि के अंदर रहने वाले बहुत से कीटों को खेत से पानी निकालकर नष्ट किया जा सकता है। भंडारित अनाजों के कीटों के नियंत्रण के लिए अनाज को सुखाकर उसमें आर्द्रता का प्रतिशत आठ से दस करने से अधिकांश कीटों का आक्रमण रोका जा सकता है। दोस्तों इसमें क्या बताया गया कि यदि हमें कीटों को, भंडारित अनाजों को कीटों से बचाना है तो हमें उसे आठ से दस डिग्री तापमान पर कीटों को अपने अनाज को रखना चाहिए, जिससे दोस्तों कीट जो होते हैं उस पर अपना प्रभाव नहीं डाल सकेंगे, उस पर अपना आक्रमण नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों आगे आ गया cultural control, cultural control, cultural control. इसमें दोस्तों पहला हो गया फसल चक्र। तो फसल चक्र क्या होता है सबको पता है, किसी खेत में फसल को हेर फेर कर बोना फसल चक्र कहलाता है। तो दोस्तों फसल चक्र पहला पॉइंट है फसल चक्र। फसल चक्र क्या होता है? किसी खेत में फसल को हेर फेर कर बोना फसल चक्र कहलाता है। ऐसा करने से पहले फसल के कीट दूसरे फसल को अपने पोषक पौधे के अभाव में आक्रमणित नहीं करते हैं और भोजन के अभाव में मर जाते हैं। यह जो विधि होती है तभी तक सफल होती है जब तक कि कीट के पोषक पौधे सीमित हों, कीट कम गतिशील हो तथा दोनों फसलों के बीच के कीट की अवधि लंबी हो। एक भक्षी कीट कीटों के लिए यह विधि अच्छी होती है। फसल चक्र अपनाने से इनका आयतन समाप्त हो जाता है या बहुत कम हो जाता है। तो दोस्तों फसल चक्र का प्रयोग करके हम लोग कीटों को कीटों पर नियंत्रण पा सकते हैं। अगला पॉइंट दोस्तों मिक्स्ड क्रॉपिंग, मिश्रित फसल का प्रयोग करके हम लोग कीटों पर नियंत्रण पा सकते हैं। तो दो या अधिक फसलों को एक साथ बोने से कि अपने भोज्य पदार्थों को सुगमता से नहीं पाते तथा उनकी संख्या में कमी आती है। उदाहरण के लिए ज्वार और बाजरा साथ में बोने से ज्वार बेधक का आयतन कम हो जाता है। इसी प्रकार चारों तरफ सनई लगाकर कीटों की, गन्ने के चारों तरफ सनई लगाकर कीटों की रोकथाम की जा सकती है दोस्तों।
इसमें दोस्तों अगला पॉइंट है जोतना, टिलिंग। यह विधि उन कीटों के लिए अधिक प्रभावी होता है जिनकी कोई न कोई अवस्था भूमि के अंदर रहती है। यह विधि रेमदार, सुंडी, श्वेत गिडार तथा कटुआ आदि के लिए अधिक उपयोगी होता है। खेत की मिट्टी उलट पलट जाने से उपस्थित अंडे, सुंडी तथा इल्ली आदि ऊपर आ जाते हैं और ये प्राकृतिक शत्रुओं अथवा सूर्य के प्रकाश द्वारा नष्ट कर दिए जाते हैं। दोस्तों हमने आप लोगों को बायोलॉजिकल कंट्रोल बता लिया है, तो डायरेक्ट हम आप, आप लोगों को बताएंगे केमिकल कंट्रोल। तो केमिकल से कैसे कीटों पर कंट्रोल किया जा सकता है। तो कीटों के शरीर में प्रवेश करने के आधार पर दोस्तों कैसे, सबसे पहले जानेंगे रासायनिक नियंत्रण होता क्या है। ऐसे रसायन जिनका प्रयोग नासी कीटों को नष्ट करने अथवा उनको क्षति करने से रोकने के लिए किया जाता है उन्हें कीटनाशक रसायन कहते हैं। जब कीटों के नियंत्रण के लिए इन रसायनों को प्रयोग किया जाता है तो यह रासायनिक नियंत्रण कहलाता है। तो दोस्तों केमिकल कंट्रोल किसे कहते हैं आप लोगों ने जान लिया। अब केमिकल कंट्रोल कीटनाशकों, कीटनाशक रसायनों का वर्गीकरण दोस्तों करना है तो हम लोग इतना डीपली नहीं पढ़ेंगे, तो इसको यहीं पे छोड़ देते हैं दोस्तों। दोस्तों यदि आप लोगों को पहला क्वेश्चन समझ में आया है तो आप लोग कमेंट करिए, उसके बाद मैं दूसरा क्वेश्चन डालूंगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। धन्यवाद।